Hello everyone, very very good morning और हैप्पी makarsakranti. तो आज जो है ना सकरात है और इस बार जो है ना दो दिन की सकरात कर रखी है, किसी ने चौदह की किसी ने पंद्रह की, लेकिन हमने तो वही अपने पिछले हिसाब से ही कर ली वही चौदह की, क्योंकि आस पड़ोस में भी सब चौदह की ही कर रहे हैं। और आप कब की करोगे, आज की या कल की, बताना ज़रूर। और अभी मैं नहा करके आ चुकी हूँ और आज जो है ना जल्दी नहाना और नहा नहाने के साथ साथ बाल धोना ये भी ज़रूरी होता है। और सुबह सुबह सर धोने में ना सच में आफत सी लगती है। फिर जाना तो था अभी किचन में, क्योंकि किचन में और जो भी चीज़ें दान पुण्य की हैं वो करनी है सुबह सुबह, लेकिन फिर त्रिश उठ गया तो पहले त्रिश के पास मुझे आना पड़ा, तो इसको संभाल के फिर करती हूँ आगे के काम। नीशू भैया आ जाओ,
कि मैं चीनी चानी दिए कि पल्ली में आई होगी ना चीनी। ध्यान नीचे नरेश की चाहिए चाय अपना चाय।
नीशू जल्दी आओ। ऐसे घूमेगा, सब बच्चों के सिर पे टॉपर रहता है, सबके सिर पे, सबके पैरों में जूते जुराब रहेंगे, और तो बिल्कुल ऐसे रहेगा भिखारियों की तरह। और एक वो देखो दूसरा नंबर का वो खड़ा, इसका भी दौरा भी कौन है, जूते जुराब
के करे दे दे।
देऊंगी, रुक जा तन्ना ही देऊंगी।
अरे मना ले दे ने।
तू कद रूस रहा है, तू मना ही पड़ा है।
रूस रहा हूं तेरे मैं।
अच्छा ठीक है तो। और
कितना मजा आया रे
कितना आया
रात में छक्कन का मजा आया।
है
रात में छक्कन का मजा आया।
सकरात में सिक्कन का मजा है कितना?
पहला पहला के दिन होया करते लोग छक्के करते। ईद ना थोड़ी आंखा में पानी लग जाया करता।
इससे पूछिए दस दस के कितने ले रहा है
कौन ले रहा है?
पंडित जी।
पंडित जी कौन है?
पहुंचा हुआ पंडित जी, वो नाली धोने लग रहा है वो।
हाँ भी ना होगा।
<laughs> नाया भी ना होगा तो क्या होगा, नाली तो धो दी, देख लो वो धो दी, देखो दिखाऊं, देखा धो दी ना, सारा बारह का धो दिया।
और क्या करेगा? ना ना दोगा फिर जाएगा मारे
<laughs> मारेगी मारेगी।
बाबूजी काम तो करना रोटियों के लिए।
और हाँ देख आ गई ना बात है। ऊपर तो लठा होगा
काम ना करूंगा तो रोटी ना दे बालक।
ऊपर तो लठा होगा।
हाँ
सब सब मेरी तेरी राजा थोड़ी है, हैं? देखिए अपना सकरात मना रहा हूँ।
सही है।
देख ले भाई साठ ले जाऊं कर ले अपना काम करेगा दो रोटी मिल लगी कुछ ना दिया।
आज का वीडियो जो है ना थोड़ा सा लंबा हो सकता है, तो इसलिए अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना। और वीडियो लंबा इसलिए हो सकता है क्योंकि मैंने ये सोचा था कि पूरा का पूरा सकरात का दिन जो है त्यौहार हमारे यहाँ कैसे मनाया जाता है वो एक ही वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ, और दो पार्ट करने में मुझे कोई मज़ा सा नहीं आ रहा था, फिर इसलिए मैंने आज का ही वीडियो जो है ना आपके साथ पूरा इसी तरीके से शेयर कर दिया, सुबह से लेके शाम तक का रूटीन। तो सबसे पहले हमारे यहाँ सो के उठने के बाद जो है आग जलाई जाती है, जो कि नहाने धोने के बाद ही जलती है। और उसके बाद जो है ना मेरा काम था सीधा निकालने का, जो कि मतलब आ, जो पास का मंदिर है ना वहाँ पे दे आऊँगी, या फिर जो पंडितों के घर दे के आते हैं वो वहाँ दे आएंगे। तो आया ये किसके मुनमुनाई दोनों?
मंदिर में जो सूखा सीधा निकाला था ना वो मैं दे करके आ चुकी हूँ और उसमें जो है दक्षिणा भी रखी जाती है, वो सब मैं दे आई हूँ। और वहाँ से आने के बाद मैंने हलवा बनाना शुरू कर दिया है, क्योंकि सबसे पहले जो है ना मीठे से ही शुरुआत होती है सकरात वाले दिन। तो हमारे यहाँ सुबह के टाइम पे हलवा बनता है और खाने पीने के मामले में ऐसा है कि यहाँ का कोई भी रिचुअल जो है ना चेंज नहीं हुआ है, जो जैसे चला आ रहा था ना वो हर त्यौहार पे आज भी वैसे ही बनाया जाता है। जैसे कि दिवाली पे हमेशा यहाँ दाल चूरमा और होली पे जैसे दाल चावल बनते थे। हमारे यहाँ क्या होता था ना, वहाँ पे सब अपनी अपनी पसंद के हिसाब से आजकल चलने लगे हैं, जिसको जो पसंद होता है वो बना लेते हैं। लेकिन यहाँ पे दाल चूरमा है तो दाल चूरमा ही बनता है। और आज के दिन भी यहाँ पे सुबह के टाइम पे हलवा बनता है और शाम को क्या बनेगा वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो आटा भुनने के बाद जब आटा थोड़ा सा आधा भुन चुका है ना फिफ्टी परसेंट तक, तब मैंने उसमें एक डेढ़ चम्मच जो है बेसन मिला दिया है। बेसन की खुशबू भी अच्छी आती है हलवे में और टेस्ट भी थोड़ा सा चेंज हो जाता है। सूजी का हलवा यहाँ पे कोई भी पसंद नहीं करते, कहते हैं कि सूजी का हलवा ना घी नहीं पीता, इसलिए शहरों में बनाया जाता है। और निश्चय के पापा ने मुझे ये बात बताई थी एक दिन कि उसमें घी कम लगता है सूजी के हलवे में और आटे के हलवे में जो है ना घी अच्छा डलता है। अभी मुझे ना यहाँ पे थोड़ा सा हल्का सा घी की कसर भी लग रही थी ना, तो मैंने एक चम्मच और ऐड कर दिया, क्योंकि अभी तो ये भुन जाएगा, इसी में मिक्स हो जाएगा, बाद में फिर अलग-अलग सा रहेगा ना, वो अच्छा नहीं लगेगा। ये देखो आप कलर देखो हलवे का, बिल्कुल ऐसा कोई कह ही नहीं सकता कि ये आटे का हलवा है। इस तरीके से बनाऊंगी। और पहले मुझे भी ये कहाँ सब आता था और अब बना बना के एकदम परफेक्ट हो गई हूँ। तो गर्म पानी डालने के बाद अब इसमें डाल देंगे, पानी अच्छे से मिक्स हो गया है, आटा बेसन जो है फूल गया है सारा। और उसके बाद अब इसमें चीनी ऐड कर देंगे। ड्राई फ्रूट जो है आज कोई भी नहीं डालूंगी, क्योंकि वैसे मम्मी ने खाया नहीं, लेकिन मुझे पता नहीं था कि वो नहीं खाएंगी हलवा। तो फिर मतलब ड्राई फ्रूट किसी भी चीज़ में डाल देते हैं ना, तो वो ये बोलते हैं कि चबाया नहीं जाता, वो टाइट टाइट हो जाते हैं ना, तो दांत की वजह से चबाए नहीं जाते, तो फिर इसलिए हम बहुत कम डालते हैं, बहुत ही कम। अगर डालना भी हो तो अलग से डाल लेते हैं, सारे में नहीं डालती हूँ। तो ये देखो हलवा बिल्कुल कड़ा प्रसाद जो होता है ना उसकी तरीके से बन के तैयार हो गया है। और बहुत गरम गरम तो खाने में मज़ा आता है। हालांकि मैंने थोड़ा ही बनाया, आप देख सकते हो ये चार पाँच चम्मच ही होगा बड़े वाले। तो यही सब लोगों के लिए बहुत होगा, सब अभी अभी खाएंगे, क्योंकि फिर दिन में फिर मीठा बनेगा तो ये फिर रखा ही रह जाएगा, फिर कोई नहीं खाने वाला इसे। और आपके यहाँ क्या-क्या बनता है वो भी बताना कमेंट करके। और वीडियो बहुत अच्छा है, पूरा देखना वीडियो को। तो सकरात का जो त्यौहार होता है ना, ये दिन जो होता है ये दान करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण दिन माना जाता है कि बहुत अच्छा रहता है इस दिन का दान किया हुआ। और इस दिन जो है ना बहुत सारे लोग अलग-अलग तरीके से दान करते हैं। कोई अपनी गली में जो है झाड़ू निकालने के लिए बोल देता है कि एक साल भर झाड़ू निकाल देना हमारे गली में, फिर लास्ट में उनको सामान दिया जाता है। कोई जो है पोपो भाई की कहानी लेता है, कोई सूरज लोटा लेता है, कोई सौ सेरा लेता है, कोई दो दो चीज़ का जोड़ा लेता है। तो मैंने, मैं मतलब एक साल भर के लिए कोई भी चीज़ नहीं लेती हूँ, क्योंकि मेरा बच्चा छोटा है तो मुझसे नहीं पुगती हैं वो चीज़ें। मेरे को जो करना होता है ना मैं वो दिन के दिन कर देती हूँ। पिछले दो तीन साल से जो है मैं ये सब करती आ रही हूँ।
एक बार जो है मैंने धरती माता का कर दिया था और एक साल में, पिछले साल में मैंने चौदह जोड़ी जो है जुराबे और पैसे कर दी थी और इस बार जो है मैंने चौदह चौदह करके तीन चार चीज़ें दी हैं। और आ, सारी चीज़ें खोल के नहीं बताऊंगी क्योंकि फिर कहते हैं कि दान करने का कोई महत्व नहीं बनता अगर आप उसे इतना ज़्यादा गा दो। तो बस ये छोटा सा एक एग्जाम्पल इसलिए दिखाया है मैंने आप लोगों को कि ये सब जो है हमारे यहाँ पे होता है। कोई भी चीज़ अगर इसमें दान करते हो ना तो क्वांटिटी जो है चौदह की होती है, फोर्टीन की। और यहाँ पे ना खिचड़ी का दान भी बोलते हैं कि सबसे अच्छा माना जाता है इस दिन। तो फिर मैंने, मेरे पास बर्तन में दो टिफ़िन रखे थे कटोरदान, तो उन्हीं को भर लिया है मैंने खिचड़ी का और दो जगह दे दूँगी वो भी। सूट, साड़ी, कपड़े, पैसे, बर्तन जो भी जिससे बनता है ना वो ज़रूर करना चाहिए आज के दिन। थोड़ा बहुत, ज़्यादा नहीं कर सकते तो थोड़ा बहुत ज़रूर करना चाहिए। तो अब जो है ना जो पानी मैंने यूज़ किया था इन सारी चीज़ों को मिनसने में, वो सूर्य भगवान को दे दिया है जल। और उसके बाद जो है ना सबसे पहले मैं मम्मी के साइज़ की चप्पल निकाल लूँगी और सबसे पहले उन्हीं को दूँगी, घर से ही शुरुआत करेंगे, फिर उसके बाद जो है बाहर चलेंगे। और ये जितनी भी चौदह जोड़ी जो भी चीज़ें होती है ना वो सारा का सारा सामान अपने से बड़े जो नेग में लगते हैं ना, सास जेठानी ननंद, उन सबको दिया जाता है। ताइस पित्तस मतलब चाची सास, ताई सास, बुआ सास, उन सबको आप दे सकते हो। लेकिन मैं उठा के रखने में थोड़ा बिलीव नहीं करती, मुझे ऐसा लगता है कि दिन के दिन जो निपट जाए वो अच्छा है। तो मैंने गांव में यहीं पे जो भी चाची ताई या जेठानी और मेरी लगती थी ना, और दो नंदे भी आए हुए हैं मेरी, चाचा को जो है पोता हो रहा है ना, तो उनके घर में दोनों ननद आ रही हैं, तो उनको सबको मिला के मतलब मैंने अपना सारा काम कर दिया था। कपड़े लत्ते जो भी मुझे देने थे वो सब आज के आज मैंने निपटा दिया है। और मम्मी को जो है साइज़ परफेक्ट नहीं आया जो मैंने अपना समझ के निकाला था, तो अभी उनका साइज़ जो है ना चेंज कर दूँगी। कि मैंने यही बोला कि कोई बात नहीं, अभी तो सारी घर की घर में आप अपने साइज़ की परफेक्ट पहन लो पहले, फिर जो है ना हम बाहर जाना शुरू करते हैं। और अगर आप में से मतलब जैसे कुछ लोग ऐसे होते हैं ना कि गांव से बाहर रहते हैं, तो भी आप आस पड़ोस में सास जेठानी नंदे या फिर ताइस पितस ये सब नहीं होता, तो फिर वो लोग जो है ना मंदिरों में दे देते हैं चौदह जगह पे जो भी चीज़ें उन्हें दान करनी होती है। तो यहाँ
खुश हो रहा है उज्जवल तो, हैं?
और ये तो मेरा जब तो उबाड़ा पड़ा है।
ला। हाँ।
अरे दे दीदी दी थी बेटा, मैं ना दी हूँ, आंटी दी है। बुलाओ उसे, बोले थे आधा दे देना।
नीचे रख देने इसने एक बार अंदर ने ला दे दे, दे के दोगी।
ऐसे मत दबा दियो।
तीशु नो देखा ये क्या कर रहे हैं, देख।
आपके
देखा मुंह की तरक्की कर रही है।
दिल से ध्यान से। ये नहीं आई, मैं पैर दबा दी पाई के। हाँ।
ले बहन, लाओ बहन। ए पैर पूरते रहने दे।
तो वही
ले लेने आई इसने। उज्जवल
खुले तो मैं लेके आना भूल गई, ताई ताई के लेके आई, मैं कहूँ पहले ताई ने दिया हूँ।
कोई ना, हमारी तो उधार चल जाएगी।
ए उसको भी दे दे बेटा।
कि जाओ तुम? अच्छा ये पन्नी में सामान सा ले थी ना, मैं सोची कि तो जाओ मैं।
क्या होगा?
देखा है कि कर रही है, क्यों पाप पकड़ रही है ये मेरी माँ के हैं।
अच्छा देखा है सुनीता केले का ही।
सूट है गरम वाला।
अच्छा जिसा तू पहन रही है सा।
हाँ।
ताई ने कहूँ पैर के दिखा दे।
अनु को पैर के दिखा।
अरे ऊपर क्या संतरी संतरी सा।
कौन ये?
चुन्नी है चुंदड़ी ताई के गर्मियां में भी आओगी काम।
हाँ इनके साथ तो आवे को ना। हाँ बिना चुंदड़ी के देना ना चाहिए ना, नुका अधूरा मानना जावा है ना।
हम्म, भी नहीं देना चाहिए, सही बात है।
ए ले ताई।
आ जाएगा, आ जाएगा जब
वाह भाई
पैर के दिखा दे।
वो जब वो पैर के भी दिखाऊंगी, तू चिंता मत कर, कल पैर लूंगी है ना भाई।
बहुत सुथरा सूट दिया भाई सुनीता ने तो, अपने जैसा ही दिया कती।
देखी तो मैं पैर ली बैठी बेटा, है ना। अच्छा सुंदर है, सुंदर है।
ठीक है, और नीचे क्या है इसके? प्लाजो।
प्लाजो
प्लाजो है। प्लाजो भी गर्म है।
वाह, सही है, बढ़िया बेटा, खुश रह तू।
हाँ, ले प्लाजो भी परा दिया, दे ये भी तेरे लिए पट लेगा। अच्छा भाई टाटा बाय बाय, हम भी जाते हैं दान पुण्य करियो।
तो ये दोनों जो है ना मेरी देवरानी थी और हमारी मम्मी को जो है ना ये पैर छू के मतलब देने आई थी। जो दिया वो तो आप सबने देखा ही, बहुत ही प्यारा सूट था, पहनने लायक था भाई, पहन सकता है इंसान। और मेरा भी मानना यही है कि किसी को भी कुछ भी दो ना तो वो ऐसा ही होना चाहिए, मतलब ये समझ के नहीं देना चाहिए कि मेरे काम का नहीं है तो मैं दे दूँ। हाँ, सबको जो है अपने हिसाब से पहनने लायक ही देना चाहिए कि भाई देखो जैसा मैं पहनता हूँ वैसा ही दूँ मैं। और अभी ना मैं निश्चय के पापा को लेकर के आ गई हूँ मोहल्ले में, जहाँ की हमारे पुराने घर हैं, सारे घर कुनबे के जो रहते हैं वहाँ पे आ गई हूँ।
हाँ, ये पहला होना है, ये देख।
घना बड़ा नहीं पाऊंगा।
और ये तैयार कर देंगे हम कह रहे हैं। वो भी बाद में तो काफी नहीं मिलना।
उसकी चाय बना दो। ले पीयू। पीयू ले ले बेटा।
यार ये कर ये बेचारी बना ला रही वीडियो इस तरह।
बनाने वाली तो ना भूला।
हाँ बनाने वाले तो ना बोला
यो पकड़ लगा बनाओगे तो ले चाची दे दे।
ले मन दे जा तू, फिर मैं बनाऊंगा वीडियो।
तो ये जो है ना मेरी जेठानी है, जेठानी के घर पे देने के बाद जेठानी को दे दिया है और दोनों जो लड़कियां हैं उनकी उनको दे दिया है जो मुझे देना था। और उसके बाद जो है ना फिर चाची के घर पे जाएंगे। और ना बच्चे गली में खेल रहे थे, इतनी ज़्यादा आवाज़ आ रही थी क्योंकि जहाँ पे कैमरा था ना वहीं पे बच्चे खेल रहे थे, तो आवाज़ हमारी ख़त्म होके और उनकी ज़्यादा आ रही थी, इसलिए फ़ोन जो है ना म्यूट करके अभी ऊपर से वॉइस ओवर करनी पड़ी है।
हो रहा है पीछे देखो चाय पीता अंडे का आदमी। यो रहा, यो रहा चाय, चाय लेने, दूध दूध दूध, हाँ, दूध दूध दूध। ढंगता है जाडा हो रहा है, ढंगता है, ढंगता काम करया कर।
ये जो मोटे हो जाए ना मेरे जिसम की पिंडी हाथ में ना आती। मैं बोझ नहीं पड़ा। ठीक है चाची।
नहीं आज वो है सकरात। सकरात तो होली।
बाबा बोला, चाचा बोला था तूने नंबर मांगा था मामा का।
और इसके बाद ना अभी मुझे एडिट करते टाइम ही पता चल रहा है, ये जो लड़की खड़ी है ना निक्की <laughs> ये ये है ना, इसने, इसको मैंने बोला था बेटा वीडियो बना दियो, और इसने बनाई भी वीडियो की चाची बन गई क्लिप, और मैंने कहा चल बंद कर दे जहाँ उसके बाद जहाँ जहाँ हम गए थे। और अब मैं फ़ोन में देख रही हूँ कि वीडियो ही नहीं है, मतलब इसने कैमरा ही चालू नहीं किया। निक्की तने मैं बताऊँगी जब तुम मिलेगी। अभी ना घर आने के बाद काफ़ी लेट सा हो गया था क्योंकि टाइम का पता ही नहीं चला। वहाँ पे ना वाईफाई लगा हुआ है तो फ़ोन में एक वर्ज़न आया हुआ था जो कि काफ़ी टाइम ले गया, मतलब हमारा आधे घंटे से ऊपर उसने लगा दिया। तो फिर घर आने के बाद बस यही था कि फटाफट से अब खाने की तैयारी कर लो वरना लेट हो ही जाएंगे। साढ़े ग्यारह बजे के आसपास का टाइम हो गया था घर आते आते। तो अब जो है ना मुझे दाल बनानी थी क्योंकि दाल चूरमे की तैयारी करनी है, तो इसीलिए सबसे पहले दाल में छोंक लगाना शुरू कर दिया और साइड में दाल उबलनी भी रख दी है क्योंकि मूंग मिश्री की दाल जो है ना बहुत जल्दी हो जाती है, सिर्फ एक ही सीटी में हो गई थी, एक सीटी से पहले ही हो जाती है तो गली गली सी। और दाल बन के जो है ना रेडी है। और आज दाल भी बिल्कुल स्पेशल वाली बनती है, एकदम खास तड़के वाली, कितना सारा लहसुन वहसुन सब डाल के। घर आते ही ना जैसे मैंने तो प्याज टमाटर चॉप करने शुरू कर दिए थे, काटने में थोड़ा टाइम ज़्यादा लग जाता है तो इसीलिए मैंने सोचा कि बारीक बारीक काटूंगी तो काफ़ी लेट हो जाऊंगी। अब जो है ना फटाफट से इसको चॉपर में चॉप कर लेती हूँ। और निश्चय के पापा ने लहसुन और अदरक छीलने का काम कर दिया और पीछे वॉइस ओवर में त्रिश जो है ना अपना काम कर रहा है, मतलब कि वो इसमें म्यूज़िक देने का काम जो है ना इसका साथ साथ का रहता है। अभी मेरे पास ही बैठा है जैसे मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ। तो दाल जो है ना बन के तैयार है और आज दाल की लपटे, दाल की खुशबू जो है ना दूर दूर तक जा रही थी। बनते बनते ही कह दिया था आज तो कि भाई आज दाल बहुत ज़बरदस्त बन रही है, एकदम बढ़िया खुशबू आ रही है क्योंकि खूब सारा लहसुन हरी मिर्च अदरक डाल के बनाई थी।
डांस करो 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 तीशु डांस करो।
तो दिन के खाने में जो है ना दाल तो बन चुकी थी, लेकिन फिर जो है चूरमे का प्लान कैंसिल हो गया। अभी टाइम हो चुका है रात का, तो रात के टाइम में ये चूरमा बना रही हूँ। उसका रीज़न ये रहा कि भंडारे का पता चल गया कि गांव में हो रहा है भंडारा, और चाचा जी भी आ गए थे हमारे नजफगढ़ से। तो फिर वो चाचा भी बोले कि चलेगा भंडारे में चलेगा, और निश्चय के पापा तैयार हो गए कि हाँ भंडारे में जाऊँगा चाचा के साथ। और फिर निश्चय की, निश्चय को आवाज़ सुनी तो निश्चय रेडी हो गया कि मम्मा मैं तो भंडारे में जाऊँगा। तो रह गए हम दो, मैं और मम्मी। तो फिर हमने चूरमे का प्लान कैंसिल कर दिया कि चलो चूरमा बना लेंगे शाम को, और अब जो है ना रोटी बना लेते हैं। तो वो वाली कसर जो है ना अब पूरी हो रही होती, मतलब शाम को बन रहा है चूरमा, वो कसर अब पूरी हो रही है क्योंकि चूरमा बनना ज़रूरी है, ये मैंने आपको बता ही दिया था। सुबह बने या रात को बने, एक टाइम तो बनेगा ही बनेगा चूरमा खाने में। और भाई बहुत ताकत लगती है ये वाला चूरमा बनाने में।
अंगूठों की इतनी ताकत लग जाती है, जो अंगूठे होते हैं ना उनके सबसे ऊपर वाले पोरवे से उंगलियों की दाब दे दे के बिल्कुल मोटी रोटी बना के उसको गुड़ उसके अंदर दाब के गुड़ पिघल जाता है फिर गरमाई से, और वो मिक्स करना होता है दोनों चीज़ आपस में। और लास्ट में इनमें डलता है बिल्कुल देसी वाला घी, और घी इतना सारा डलता है कि थाली पूरी की पूरी जो है ना चिपचिपी हो गई है। तो फाइनल जब बन रहा था ना तो मैंने सोचा चलो एक ये भी क्लिप निकाल के आपको दिखा देती हूँ। ये तो मेन चीज़ है आज की सकरात वाले दिन की। और किस किस के यहाँ पे चूरमा ही बनता है या फिर आप लोगों ने कुछ और बनाया। सकरात पे कई जगह जो है ना गाजर का हलवा भी बनाते हैं, लेकिन गाजर पाक जो है मैं वैसे बनाती रहती हूँ, सकरात वाले दिन नहीं बनाया, क्योंकि सकरात पे चूरमे का काम बढ़ जाता है, दाल बनानी, चूरमा बनाना, और ये भी टाइम बहुत सारा ले लेता है, तो इसलिए फिर कभी बनाती हूँ।
पता है पहले सलाह थी कि निश्चय के पापा चूरमा बनाएँगे, इन्होंने बोल भी दिया था कि चूरमा जो है ना आज मैं बनाऊँगा। फिर अब शाम होते होते बोले कि मेरा मन ना करता, बनाओ तो बना दे, नहीं तो रोटी खा लूँगा। फिर मैंने सोचा कि नहीं भाई रोटी कैसे खा लेंगे, त्योहार का दिन है, जब हमेशा बनता आया है तो फिर मैं ही बना दूँगी, कोई बात नहीं। क्योंकि वैसे भी ना त्रिश उठ गया है सो के, और वो चिपकाए बैठे हैं, उसको पता नहीं क्यों ढीला ढीला सा हो रहा है, शायद और सोएगा इस वजह से। तो हो जाता है ना बच्चा जैसे नींद में चिड़चिड़ा सा, उतर ही नहीं रहा बिल्कुल भी गोदी से। तो मैंने कहा चलो आप दोनों का ही बनाना है बस, निश्चय का और इनका। और अभी जो है ना मैंने डाल दिया है, देखो छोटा सा चूरमे का लड्डू, मैं छोटा ही खाती हूँ, और एक रोटी और एक रोटी जितना ही चूरमा, और ये दाल, ये तो है मेरा, और ये है भाई देखो निश्चय और निश्चय के पापा का उसी थाली में लगा दिया है जिसमें घी मतलब बहुत सारा इसमें जम जाता है ना, तो वो दाल से पिघल के और अंदर ही चला जाएगा <laughs> मतलब वेस्ट नहीं जाएगा। आ रही हूँ दोस्तों को आज निश्चय नहीं मिला था ना इसलिए। हेलो कर दो चलो सबको।
हेलो।
कैसे हो आप?
ठीक हूँ, चलो खेलो जल्दी।
क्या खेलूं?
तोता उड़।
तोता उड़, चलो भाई देखो हम तोता उड़ खेलेंगे मम्मा बेटा।
तोता उड़।
तोता उड़, मैं ना उड़,
मैं ना उड़। फोन उड़।
फोन नहीं उड़ेगा,
बेड पे से उड़ जाएगा।
वो तो तीशु उड़ा सकता है।
<laughs> इसलिए उड़ गया। चलो।
और तीशु देखो कहाँ खड़ा है, तीशु को तो बस एक ये काम है, ये देखो।
एक खा लिया, खा लिया।
निशु रहने दे उसको, उसके बेटा टी
डॉग, डॉग खा लिया, डॉग।
डी फॉर डॉग, उसके टीथ में मन करता है उसका कुछ ना कुछ चबाने का।
और यहीं से एक जो है ना शॉर्ट वीडियो बनाया था मैंने कल, वो वीडियो आप देखना आज जो है इस वीडियो से पहले या इस वीडियो के बाद मैं डाल दूँगी। और वीडियो अच्छा लगा है आज का तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। चैनल पर जो लोग पहली बार आ रहे हैं ना वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। आज की इस वीडियो को यहीं से एंड करते हैं। Bye bye.